सभी को नमस्कार। eAdhigam कार्यक्रम के अंतर्गत डिपार्टमेंट द्वारा टीचर SIM Deamnd से संबंधित पत्र जारी किया गया है और साथ में एक यूज़र गाइड भी, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, वो प्रदान की गई है। ऐसा इसलिए है क्योंकि अब टीचर का जो सिम है वो Avsar Portal के माध्यम से डिमांड किया जाना है, तो वो कैसे करेंगे आइए जानते हैं। सबसे पहले विद्यालय अपने Avsar Portal का लॉगिन करें। लॉगिन करने के बाद आपके सामने ये पेज आता है। इसमें आप लेफ्ट साइड में देख पा रहे हैं eAdhigam टीचर SIM Deamnd, जो कि रेड डॉटेड लाइन में यहाँ पर दर्शाया गया है। आप इसको क्लिक करें और आगे बढ़ें। जैसे ही आप eAdhigam टीचर SIM Deamnd को क्लिक करके आगे बढ़ते हैं तो आपके सामने ये दो कॉलम दिखते हैं, जिसमें ऑल स्टेटस आपको लिखा हुआ दिख रहा है रेड डॉटेड लाइन में और साथ में गेट एम्प्लॉय। तो आप यहाँ स्टेटस में तो ऑल स्टेटस ही रखें और साथ में गेट एम्प्लॉय को क्लिक करके आगे बढ़ें। जैसे ही आपने गेट एम्प्लॉय को क्लिक किया तो आपके सामने आपके विद्यालय से संबंधित सभी जो टीचर्स हैं उनसे संबंधित SIM Deamnd का स्टेटस आपको देखने को मिल जाता है। अगर सिम रिक्वेस्ट करनी अभी बाकी है तो वो आपको पेंडिंग एट स्कूल दिख जाएगा। अगर आपने SIM Deamnd कर दी है और वो एक्टिवेटेड हो गई है तो उसका समय दिख जाएगा, या वो वेंडर के लेवल पर पेंडिंग है। तो इस तरीके से आप जैसे ही गेट एम्प्लॉय को क्लिक करते हैं तो यहाँ पर जो वर्तमान स्थिति है कि किन के सिम की डिमांड करनी है, किन का कर दिया गया है, किन को डिलीवर हो गया, वो आपको देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ SIM Deamnd हमें कैसे करनी है, तो जिस कर्मचारी के लिए SIM Deamnd अभी पेंडिंग है उनके सामने आपको रिक्वेस्ट सिम, जैसा कि यहाँ डॉटेड लाइन में आप देख पा रहे हैं, वो लिखा मिलेगा। आप इसे क्लिक करें। ये क्लिक करने के बाद आपसे उस एम्प्लॉय का डेटा, पर्सनल डेटा जो है वो सिम रिक्वेस्ट के लिए यहाँ पर जो है मांगा गया है, वो डिटेल्स आप भरें। पर्सनल डिटेल भरने के बाद आप नीचे रेड डॉटेड लाइन में आप देख रहे हैं डिक्लेरेशन, तो डिक्लेरेशन जो है वो क्लिक करें और रिक्वेस्ट न्यू SIM Deamnd जो है वो क्लिक कर दें। ये क्लिक करने के बाद आपके सामने जिन जिन का आपने SIM Deamnd किया है उनके सामने ये multiple types of SIM request status देखने को मिल सकते हैं, या ऐसा ना भी हो, लेकिन ये आपको बताने के लिए है कि अगर रिजेक्टेड लिखा हुआ है, एक्टिवेटेड लिखा हुआ है, पेंडिंग एट वेंडर लिखा हुआ है, पेंडिंग एट स्कूल, तो इस तरीके से सिम रिक्वेस्ट स्टेटस जो है वो मांग करने के बाद आपको मिल सकते हैं। ऐसी स्थिति में अगर रिजेक्टेड है तो रिजेक्टेड किस कारण से है, तो कमेंट्स फ्रॉम वेंडर में आपको आगे देखने को मिलेगा कि इनकरेक्ट आइडेंटिटी डॉक्यूमेंट नंबर, कारण रिजेक्शन का मेंशन मिलेगा। एक्टिवेटेड है तो उसमें साथ में जो है डेट, समय। इसके अलावा अगर वो वेंडर पर लेवल पर पेंडिंग है तो वहाँ उसके सामने जो है कैंसिल रिक्वेस्ट, जैसा कि हम अगली स्लाइड्स में भी देखेंगे, जैसा कि एक्टिवेटेड एंड डिलीवर कर दिया गया है तो उसका समय और जो है दिनांक यहाँ पर वेंडर ने मेंशन कर दिया है कि इनका सिम जो है वो एक्टिवेटेड करके डिलीवर कर दिया गया है। और इसके अलावा जो है अगर मान लीजिए पेंडिंग एट वेंडर है, अभी भी उस पर कोई एक्शन नहीं हुआ है, ना वो रिजेक्ट हुआ है ना वो डिलीवर हुआ है, तो ऐसी स्थिति में कैंसिल रिक्वेस्ट का ऑप्शन आपको कमेंट्स फ्रॉम वेंडर के अंडर देखने को मिलेगा। तो यहाँ तीन स्थिति आपके सामने आती हैं। पहला, रिजेक्टेड हो गया है तो उसका कारण मिलेगा। दूसरा, एक्टिवेटेड एंड डिलीवर हो गया है तो उसका डेट मेंशन मिलेगा, समय मेंशन मिलेगा। और तीसरा, अगर वो पेंडिंग एट वेंडर है तो आपको कमेंट्स फ्रॉम वेंडर के नीचे कैंसिल रिक्वेस्ट देखने को मिलेगा। और चौथी स्थिति जो है आपको पहले से ही पता है कि पेंडिंग एट स्कूल यदि हमने SIM Deamnd अभी तक नहीं की है। यहाँ पर ये मेंशन किया गया है कि कौन सा स्टेटस जो है वो क्या बयान करता है। पेंडिंग एट स्कूल है तो उसका अर्थ क्या है, पेंडिंग एट वेंडर है तो उसका अर्थ क्या है, इन प्रोग्रेस है तो उसका अर्थ क्या है, रिजेक्टेड है तो उसका क्या मतलब है, और एक्टिवेटेड एंड डिलीवर है तो उसका क्या मतलब है। तो आप इनको जो मैनुअल दिया गया है तो उसमें भी आराम से पढ़ सकते हैं और इस स्टेटस के उपलब्ध विकल्प जो हैं उसका अर्थ समझ सकते हैं।